नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket With Narayan के साथ। तो गाइज हम हमेशा की तरह लेकर आए Cricket के तीन बड़े न्यूज़, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना।
Number one guys, Aakash Chopra ने Rishabh Pant को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Aakash Chopra ने कहा कि Rishabh Pant ये दुलीप ट्रॉफी में कैप्टन नहीं है, वो Abhimanyu Easwaran के कैप्टनसी के अंडर खेल रहा है। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या Rishabh Pant कैंडिडेट भी नहीं है Test captaincy के, इसलिए मैं थोड़ा सरप्राइज हूँ। बीसीसीआई उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रही है कि वो कैप्टन बन सकता है। Abhimanyu Easwaran कैप्टन होने से मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन Rishabh Pant कैप्टन ना होना एक शौक है मेरे लिए, और मैं ये अपने पर्सनल ओपिनियन से नहीं बता रहा हूँ। अगर हम देखें तो Rishabh Pant का बेस्ट अवतार हमें Test Cricket में ही दिखा है, और वो अकेला इंडिया का ऐसा विकेट कीपर है जिसने सेंचुरी लगाई है साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड में Test Cricket में। और जिस तरह से वो रन्स बनाता है कंसिस्टेंटली Test Cricket में, मेरे ओपिनियन में वो कैप्टन होना चाहिए था। वो अपने दम पर टीम को टेस्ट मैचेस जिता के देता है। वो इंडिया टीम का एक्स फैक्टर है Test Cricket में, और वो विकेट कीपिंग भी काफी अच्छी करता है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि उसे इंडिया ने कैप्टन बनाने के बारे में सोचना चाहिए Test Cricket में। वो काफी अच्छे से प्रेशर को हैंडल करता है। उसने अंडर प्रेशर गाबा की मैच को अपने दम पर जिताया था। इसलिए कुछ चीजें इस न्यू इरा में मुझे ऐसा लगता है कि सोचने की जरूरत है। और अगर देखें तो Shubman gill, ऋतुराज गायकवाड़, Shreyas Iyer और Abhimanyu Easwaran कैप्टन है, लेकिन Rishabh Pant का उस लिस्ट में नाम नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये एक ह्यूज टेक अवे है और इंडिया टीम का ये एक न्यू इरा स्टार्ट हो गया है। सो मैं काफी ज्यादा क्यूरियस हूँ कि Gautam Gambhir का क्या ओपिनियन है Rishabh Pant को लेकर एज अ कैप्टन। अभी तक तो Rishabh Pant को लेकर मुझे कोई भी पॉजिटिव साइन नजर नहीं आई है, लेकिन मैं होप करता हूँ कि Gautam Gambhir ये Rishabh Pant के बारे में भी सोचे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वो एक बड़ा कैंडिडेट बन सकता है। Number two guys, Jasprit Bumrah ने बॉलर्स को लेकर कहा कि हमने देखा है कि पैट कमिंस ने एज अ कैप्टन अच्छा किया है, और जब मैं छोटा था तब वसीम अकरम और वकार यूनिस भी कैप्टन थे। कपिल देव ने भी इंडिया को वर्ल्ड कप जिता के दिया है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि बॉलर्स एज अ कैप्टन ये काफी ज्यादा स्मार्ट होते हैं। Number three guys, Rahul Dravid ने अपने वर्ल्ड कप जीतने की सेलिब्रेशन को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Rahul Dravid ने कहा कि मेरा जो सेलिब्रेशन था वो नेचुरली आ गया, ये कोई प्लान किया हुआ सेलिब्रेशन नहीं था, और आप इन चीजों के बारे में कभी सोचते भी नहीं है। और मोस्ट ऑफ the time मैं मेरे इमोशन को चेक करता रहता था, क्योंकि मैं टीम का कोच था और एज अ कोच आपको ये चीजें करनी पड़ती है। लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैं उस दिन काफी ज्यादा हैप्पी था टीम के लिए, मैं उन सारे बॉयज के लिए काफी ज्यादा हैप्पी था, और सपोर्ट स्टाफ ने भी इन चीजों के लिए काफी ज्यादा हेल्प मुझे की थी, इसलिए मैं उनके लिए भी काफी हैप्पी था। सबने काफी ज्यादा हार्डवर्क किया था इस टूर्नामेंट को जीतने के लिए, और सिर्फ इस टूर्नामेंट के लिए नहीं तो मैं पिछले दो तीन सालों से इंडिया टीम का कोच था। हम काफी बार क्लोज आते थे जीतने के, लेकिन अनफॉर्चुनेटली चीजें हमारे अगेंस्ट होती थी।
चलिए गाइज आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।